Hello guys, welcome to my YouTube channel Aspirants Udaan. So मेरी जो ये वीडियो रहेगी ये CSIR palampur से निकल कर सामने आ रही है। सो, जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि CSIR palampur जो है काफ़ी एक बड़ा इंस्टीट्यूट है और काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हमेशा स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करता है, चाहे वो चाहे वो job बेसिस पे हो, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है यहाँ पे हमेशा ही स्टूडेंट्स को मिलती है। बाकी अगर आज की notification की बात करते हैं तो ये आपकी notification जो रहेगी ये इंटर्नशिप रहेगी बेसिकली ना, ये इंटर्नशिप के लिए है। तो इंटर्नशिप पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ कि इंटर्नशिप होती क्या है। आप कोई भी डिग्री करते हो ना, उस बेसिस पे आपकी एक इंटर्नशिप होती है। इंटर्नशिप कुछ नहीं होता, जस्ट ऐसा होता है कि आपको आपने ठीक है थ्योरी नॉलेज तो आपने गेन कर लिया अपनी पढ़ाई से, लेकिन रियलिटी में जो हमारा कॉर्पोरेट वर्ल्ड है या फिर जहाँ पे आप job करते हो प्राइवेट सेक्टर, वो काम कैसे करता है वही सीखने को हम इंटर्नशिप कहते हैं। तो बेसिकली ये इंटर्नशिप होती है कि जिससे आपको पता लगता है कि आप अपनी एजुकेशन जो आपने ग्रेजुएशन पे ली है उसको आग, आगे आप यूज़ कैसे करोगे, वही इंटर्नशिप है। मतलब आपको यूज़ बताएँगे कि आपकी एजुकेशन का यूज़ क्या है आगे, तो वो इंटर्नशिप रहती है। तो ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है क्योंकि CSIR एक सेंटर बेस्ड इंस्टीट्यूट है, तो इसमें क्या रहता है कि ग्रांट्स भी काफ़ी अच्छी आती है और आपको एक्सपोजर भी बहुत अच्छा मिलता है, क्योंकि इसमें पूरे वर्ल्ड वाइड आपको फैकल्टी भी देखने को मिलेगी, रिसर्च वर्क जो रहेगा वो भी इंडियन के स्कॉलर बेसिस पे रहेगा कि दुनिया भर के यहाँ पे स्कॉलर आपको मिल जाएंगे। तो रिसर्च भी, उनके साथ रिसर्च में जुड़ना, उनकी रिसर्च में जुड़ना खुद में ही एक बहुत बड़ा एक्सपोजर और ख़ुद में ही अपने आप में एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी रहती है। तो ये इंटर्नशिप जो रहेगी ये palampur में ही है और ये वॉक इन रहेगी, वॉक इन नेचर रहेगी। वॉक इन का मतलब होता है कि आप जस्ट जाओगे अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके, then क्या रहेगा कि वहाँ पे आपका एक जस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगी और एक इंटरव्यू कंडक्ट होगा, जिसके बाद आपको जो होगा इंटर्नशिप के लिए सिलेक्ट किया जाएगा। अब इंटर्नशिप जो रहेगी वो टू मंथ की रहेगी। तो इसमें इंजीनियरिंग ग्रेजुएट जो रहेंगे हमारे पोस्ट ग्रेजुएट साइंस से जो हैं वो एलिजिबल रहेंगे, और सेकंड जो है जो एम फार्मा कर रहे हैं उनके लिए भी इंटर्नशिप रहेगी। तो फाइव थाउजेंड जो है इसमें आपको स्टाइफन मिलेगा। साथ में स्टाइफन, आप स्टाइफन मत देखिए, लेकिन आप ये देखिए कि इंटर्नशिप से आपको जो एक्सपोजर मिलेगा वो सबसे बेस्ट रहता है। क्योंकि आप एक चीज़ देखिए कि ये इंस्टीट्यूट जो है रिसर्च बेस है, उसमें स्कॉलर आपको पूरे इंडिया बेसिस पे जो टॉप क्लास स्कॉलर होंगे वो देखने को मिलेंगे। तो इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको तरह तरह की चीज़ें सीखने को मिलेगी और आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा ये टू मंथ के बाद। और टू मंथ के बाद जब आपको ये सर्टिफिकेट मिलेगा, आप किसी अदर सेक्टर पे भी जाओगे ना तो उसमें ये काफ़ी महत्व रखता है सर्टिफिकेट, क्योंकि इंटर्नशिप बेसिस पे ही आपकी जो सैलरी होगी ना आगे इंटरव्यू बेस पे किसी भी प्राइवेट सेक्टर में वो डिसाइड की जाएगी। Then क्या होता है, अगर आप गवर्नमेंट पे भी जुड़ते हो तो ये जो होता है एक आपकी डिग्री को थोड़ा निखार देता है कि आपने इंटर्नशिप जो है इतने बड़े सेंटर के इंस्टीट्यूट से की है। तो I hope आपकी जितने भी क्वेरीज रहेंगी CSIR के रिलेटेड कि इस इंटर्नशिप में क्या रहेगा, वो मैंने सोल्व की हूँ। अगर आपको फिर भी कोई इस चीज़ में डाउट रहेगा तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो को गाइस लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys.